Kia Ray EV साउथ कोरिया ऑटोमोबाइल कंपनी ने अपनी लाइनअप में एक नई इलेक्ट्रिक कर को शामिल किया है। यह Kia Ray EV है। यह एक एंट्री लेवल इलेक्ट्रिक कार है जो बहुत ही किफ़ायती है। कंपनी ने इसकी ऑफिशियल बुकिंग भी शुरू कर दी है। यह एक फैमिली वैन है जिसका लुक बहुत ही ज़बरदस्त है। इसे शहरी रास्तों पर बहुत ही आराम से चलाया जा सकता है। इसके लुक और डिज़ाइन को लेकर कंपनी ने काफ़ी अच्छा काम किया है। ये दिखने में किसी पेट्रोल कार की तरह ही लगती है। हालाँकि इसकी कीमत अन्य इलेक्ट्रिक कारों के मुकाबले कम रखी गई है। अगर आप साउथ कोरिया में इसे खरीदने जाएँगे तो इसके लिए आपको 27 मिलियन सात सौ हज़ार कोरियाई वोन देने होंगे। ये भारत में लगभग 17 लाख रुपए के करीब बनते हैं। इसे किया ने छह रंगों में लॉन्च किया है, जिसमें स्मोक ब्लू कलर भी शामिल है। इस कलर को हमने एव नौ को पहले देखा था। इसके इंटीरियर में हमें लाइट ग्रे और ब्लैक कलर का ऑप्शन मिलता है। इसके अलावा इसमें 10 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी दिया गया है, जिस पर आप एंटरटेनमेंट का मजा ले सकते हैं। इस इलेक्ट्रॉनिक कर में swift lever flat folding seat दिया है। इसके ज़रिए कर की स्पेस को बढ़ाया जाता है। रे एव में बत्तीस किलोवाट आवर की क्षमता वाला लिथियम आयन बैटरी पैक दिया गया है। इस बैटरी को चौंसठ किलोवाट की क्षमता वाला इलेक्ट्रिक मोटर के साथ जोड़ा गया है। इस इलेक्ट्रिक मोटर के द्वारा छियासी एचपी का पावर और एक न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट किया जाता है। अगर आप इसे एक बार फुल चार्ज कर देते हैं तो ये 205 से लेकर 233 किलोमीटर तक का रेंज दे सकती है। उसके साथ 150 किलोवाट का फास्ट चार्ज दिया जाता है, जो इस कर को 40 मिनट में ही 80 प्रतिशत तक चार्ज कर सकता है। वैसे नॉर्मल।